अलो फ्रेंज वेलकम टू माई चैनल आज मैं आप लोगों को यह वाली तोन पट्टी पना के दिखाने वाली हूँ यह देखिए बहुत ही सुन्दर डिजाइनर बिलकुल आसान है आसानी से आप इसे बना सकते हैं यह मैंने टू प्लाइ उन में बनाई है और ग्यारा नंबर क्रोश यह से बना के तियार की है स्टेप बाई स्टेप बताएंगे तो वीडियो पूरा जरूर देखें और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें तो चलिए शुरू करेंगे तो स्टार्टिंग करेंगे, स्टार्टिंग में 6 चेन लेनी हैं, काउंट करके 6 चेन लेंगे, 6 चेन लेके फिर एक सरकल बना लेंगे, फैस्ट वाली चेन में डाल के, और इसे स्लिप स्टेच से बांध लेंगे इस तरह से, अभी लोग लूप बनाने हैं, थोड़े लोग लूप बनाएंगे पप बनाने के लिए, इस तरह से, फोर टाइम पप बनाऊंगे मैं यहाँ पर आप कम ज़्यादा बना सकते हैं थ्री टाइम या फोर टाइम हैवी बनाना है या लाइट बनाना है उस हिसाब से पप बना सकते हैं पप बनने के बाद हमें चार चेन लेनी हैं चार चेन लेके नेक्स्ट पप बनाएंगे बहुती सुन्दर और आसान डिजाइन बनाके दिखा रहे हैं अब नेक्स्ट पप बना रहे हैं यह देखिए फोर टाइम ही बनाना है जिससे साइज एकदम बराबर आए और सही आए तो इस तरह से continue फोर टाइम पप बना लेना है पप बनने के बाद फिर से हमें चार चेन लेनी है बीच में चार चेन का गैप रखना है इस तरह से सरकल एकदम बढ़िया और सही बनेगा इस तरह से फोर टाइम लेने है इस तरह से सरकल में टोटल आठ पप बनेंगे चार चेन ले लेके तो यह देखे इस तरह से आठ पप बनाने है टोटल सरकल में और फिर चार चेन लेके लास्ट में इसे यहां पर जोड़ेंगे अब कलर चेंज करेंगे वाइट कलर यूज करेंगे इसमें तो इस वाले कलर को अटा देंगे इस तरह से कलर को जोड़ेंगे कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं इस तरह से जोड़के और डबल क्रोशिय का दागा और नेक्स्ट में डालेंगे डबल क्रोशिय बनाएंगे इस तरह से आठ डबल क्रोशिय बनाऊंगे फिर दो चेंगे गहरे गहरे बनाने हैं यह देखे आठ डबल क्रोशिय हो गए अब दो चेंगे और फिर आठ डबल क्रोशिय बनाएंगे दूसरी साइड में काउंट करके बनाएंगे तो पूरा डिजाइन एक जैसा आएगा इसलिए काउंट करके ही बनाने हैं यह आठ हो गए तो यह इस तरह से आजाएगा और अब इसको इस वालें बांद लेंगे सिंगल क्रोश यह से फिर नेक्स्ट में डालेंगे यही से नेक्स्ट में डालेंगे और डबल क्रोश यह बना लेंगे इस तरह से च्यार बनेंगे यह वाले तो यह देखिए इस तरह से बना के तियार कर लेने हैं तो यह देखिए प्रेंच इस तरह से अलग अलग प्लार्स बना के तियार कर लेने हैं इस तरह से यह देखिए और अब हम इस से तोन पट्टी तियार करेंगे लेंद के हिसाब से प्लार्स तियार कर लेंगे जितनी लेंद में आपको तोन पट्टी बनानी है उस हिसाब से जोड़ते जाएं प्लार तियार करके और फिर जितनी लेंद ची उतना बना के तियार कर लें तो आप हम इने इस तरह से जोड लेंगे सील के ये रोंग साइड में जाके सील लें हैं यह देखी है कर अगर साथ साथ बनाते जाएं तो मैंने उस तरह से भी बताया हुए कि कैसे payer साथ साथ बनाते जा सकते हैं और जोड लग से जोड़ रहे हैं तो यह आप जैसे भी करना चाहें बनाना चाहें वैसे बना सकते इस तरह से बांध लेना है बहुती आसानी से बन जाते हैं यह स्टीच भी कर सकते हैं इस तरह से बांध लेना है पिस तरह अब गार पांधे तो ठीक है निसी इसे स्टीच कर सकते निकर नुट कर conscious का यह तयार हो गई इस तरह से पनदु यह जितने भी हैं बना के तियार कर लेना है जोड़ लेना है इन सबको और finishing दागे अगेरом Аटा के recognition कर लेनी है oh तो यह तो यह के प्रेंस इस्वेसे तोन पत्ति हमारी बनके umm तोन के हिलकल अलग और बहुत ही शुन्दर तोन पत्ति वनी है और बहुत यह आसानी से यह बनके दियार हो गई है अप चाहें तो side एड़ों में फिनीशिंग भी कर सकते हैं या फिर ऐसे भी रख सकते हैं जैसे भी करना चाहें तो अगर आप लोगों को यह तो तॉन पट्टी डिजाइन अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें थैंक यू